दोस्तों ये है मेरे पास OTG, मतलब ये वाला OTG oven toaster griller, ये वाला OTG या तो ये वाला OTG नहीं, <laughs> just kidding, let it be. तो ये है OTG मेरे पास काबिल ब्रांड की तरफ से, और इसके जो बॉक्स पे जो प्राइस लिखा हुआ है वो है साढ़े छः हज़ार, पर ये मुझे हज़ार रुपये तक की मुझे देखने को मिला है, वो भी एक ऑफलाइन स्टोर से। मुझे ये कैसे मिला, ये ऑफ़र आपको कैसे मिल सकता है, इसके बारे में मैं थोड़ा आगे बात करूँगा। तो यहाँ पे ये जो बिल्ड है इस वाले OTG की वो बहुत ज़्यादा बढ़िया है। जैसे कि फुल बॉडी जो है वो मेटल की बनी हुई है, लेकिन जो फ्रंट साइड है, ये जो डोर आप लोग देख पा रहे हैं, ये थोड़ा सा ग्लास मटेरियल से बना हुआ है। और जो हैंडल है आ, जो इसके डोर का, वो हालांकि ये जो पार्ट है ये तो मेटल का है, लेकिन इसका जो साइड साइड में आप लोग देखिए ये प्लास्टिक मटेरियल से बना हुआ है। तो यहाँ पे अल्टीमेटली होगा क्या कि जो हीट है, मतलब जो आप लोग इसको यूज़ करेंगे इस वाले OTG को, तो ये हीट जो है वो इस हैंडल की तरफ नहीं आ पाएगी। सो वेल डन काबिल। तो यहाँ पे जो वा-, वायर की जो लेंथ है वो अराउंड, अराउंड आपको मिलती है साढ़े तीन फीट की देखने को मिल जाती है। ये थोड़ी सी ज़्यादा हो सकती थी। अगर आप लोग इसके डोर को ओपन करते हैं तो फिर आपको दो रबर के जो डॉट्स होते हैं वो आपको देखने को मिलेंगे। तो, अ, इसकी वजह से होगा ये कि मान लीजिए कि आपने इसका जो डोर है बेसिकली एक पूरा ग्लास से बना हुआ है, तो आप अगर इसको, अ, ज़्यादा तेज़ी से बंद कर देंगे तो ये टूटेगा नहीं। तो ये, अ, मतलब जो इसकी बिल्ड क्वालिटी है वो काफ़ी बढ़िया से मैनेज की गई है और काफ़ी बढ़िया से यहाँ पे बनाई गई है। और यहाँ पे आपको इनसाइड जो है पूरा जो, अ, इस OTG का वो यहाँ पे कंप्लीट आपको मेटल का देखने को मिल जाएगा। और आपको अंदर के साइड आपको यहाँ पे तीन, अ, स-, अ, सेक्शंस आपको देखने को मिलते हैं, अ, जिसके थ्रू आप लोग यहाँ पे ये जो ट्रे है इसको आप लोग आराम से यहाँ पे सेट कर पाएंगे। प्लस आपको यहाँ पे चार रॉड्स देखने को मिल जाती हैं, दो ऊपर हैं, दो नीचे आपको देखने को मिल जाएंगी। और जो ऑपरेशन है इन रॉड्स का वो बहुत ज़्यादा आसान है। जैसे कि ये जो, अ, रेगुलेटर आप लोग देख पा रहे हैं, अगर आप लोग इसको इस साइड अगर आप लोग मूव करेंगे तो फिर ये जो ऊपर वाली जो रॉड है वो काम करेगी। सिमिलरली अगर आप लोग इसको नीचे साइड अगर आप लोग इसको मूव करते हैं तो फिर ये जो नीचे वाली रॉड है वो यहाँ पे खाली काम करेगी, ऊपर वाली काम नहीं करेगी। लेकिन अगर आप लोग इसको, अ, इस साइड अगर आप लोग इसको कर देंगे तो फिर सारी रॉड्स, मतलब जो चारों रॉड्स हैं वो एक साथ काम करेगी, जिससे जो आप जो भी इसमें, अ, मतलब बनाएंगे वो काफ़ी सही से मतलब वो चीज़ बन पाएगी। प्लस आपको यहाँ पे और भी कुछ, अ, रेगुलेटर्स आपको देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि जो सबसे ऊपर वाला है उसके थ्रू आप लोग यहाँ पे टेम्परेचर जो है उसको आप लोग यहाँ पे सेट कर पाएंगे, जैसे कि 90 टू 250 डिग्री सेल्सियस और जो सबसे नीचे वाला जो रेगुलेटर है आप लोग इससे यहाँ पे टाइमिंग सेट कर सकते हैं और सबसे नीचे आपको एक पावर इंडिकेटर देखने को मिल जाएगा। और हाँ, आप लोग ये चीज़ बिल्कुल भी ना भूलिए, ये जो OTG है जब आप लोग इसको यूज़ करेंगे तो बहुत ज़्यादा हीट कर जाता है, तो फिर इसकी जो एक्सटर्नल बॉडी है तो इसको तो बिल्कुल आप लोग यहाँ पे टच मत कीजिएगा। जैसा कि यहाँ पे ऊपर आप लोग ये सिंबल भी देख पा रहे हैं फायर का बना हुआ है, इसका मतलब ये यहाँ पे यही कह रहा है कि इसका जो बॉडी है जब ये काम कर रहा हो तो उसको ना छूइए, बहुत ज़्यादा गर्म हो जाएगा। और हाँ, आपकी सेफ्टी के लिए ये जो डोर है ये बेसिकली कुछ इस तरह से यहाँ पे रुक सकता है। जैसे कि मान लीजिए कि आपने इस वाले OTG को यूज़ कर लिया है तो उसके बाद आप लोग चाहे तो इस वाले डोर को इस तरह से ओपन करके छोड़ सकते हैं, जिसके थ्रू जितनी भी हीट है वो आसानी से बाहर निकल जाए। बट अगर इसके कुछ कॉन्स की बात करें, कुछ कमियों की बात करें इस वाले OTG की, तो फिर जो एसेसरीज जो हमको मिली है इसके जो बॉक्स के साथ में वो काफ़ी कम देखने को मिली। जैसे कि हमको खाली दो ही खाली एसेसरीज देखने को मिली है। सबसे पहली बात तो ये हमको एक पैन देखने को मिल जाता है, एक और हमको ग्रिल देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपको कोई भी ऐसा इंस्ट्रूमेंट देखने को नहीं मिलता जिसके थ्रू आप लोग इस पैन और ग्रिल को बाहर निकाल पाए। तो अल्टीमेटली आपको ये जो क्लोथ है इसी को यूज़ करना पड़ेगा, या तो आप लोग अलग से भी उसको बाय कर सकते हैं। दूसरी जो हमको कमी देखने को मिली वो है इसका चिकन रोस्टिंग रॉड का ना होना। आ, ये बेसिकली इसलिए नहीं है क्योंकि यहाँ पे इस वाले OTG में हमको ऐसा कोई भी ऑप्शन देखने को नहीं मिलता जिसके थ्रू हम लोग यहाँ पे ये जो चिकन को हम लोग यूज़ कर पाएँ, क्योंकि आ, दूसरे OTGs में हमको जनरली एक मोटर का ऑप्शन देखने को मिलता है, प्लस एक रॉड को भी लगाने का ऑप्शन मिलता है, पर इस वाले OTG में हमको कोई भी ऐसा ऑप्शन देखने को नहीं मिला है। तो ये दो कमियाँ मुझे देखने को मिली। हालांकि ये एक जेन्युइन रिव्यू है इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। तो अब यहाँ पे बात करते हैं कि इस वाले OTG के थ्रू हम लोग कौन-कौन सी रेसिपीज़ हम लोग यहाँ पे बना सकते हैं। सबसे पहली बात तो आप लोग पिज़्ज़ा केक्स यहाँ पे बना पाएंगे, अगर आपको नॉलेज है तो, मुझे नहीं है तो फिर मैं नहीं बना पाऊंगा। तो बाकी अगर आपको कोई भी खाना है, अगर आपको उसको गर्म करना है तो वो भी आप लोग आराम से कर पाएंगे। देखिए, अगर आप लोग ठंडे जो खाना होता है उसको अगर आप लोग गर्म करेंगे गैस पे तो फिर जनरली होता ये है कि कभी-कभी खाना जल जाता है, या तो थोड़ा-सा मतलब बीच का नहीं गर्म होता है, खाली ऊपर का ही खाली यहाँ पे गर्म हो जाता है, तो वहाँ पे हमको दिक्कतें देखने को मिलती है। पर यहाँ पे ऐसा लगता है कि हाँ, खाना एकदम जस्ट पक के ही आया हो, तो ये इसका काम काफ़ी बढ़िया है। और आपकी नॉलेज के लिए मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि ये मेरे पास माइक्रोवेव है IFB की तरफ से, ये मैंने बहुत दिन पहले बाय किया था। अभी मैं इस वाले वीडियो में इसके बारे में ज़्यादा बात नहीं कर रहा। अगर आपको इसका वीडियो चाहिए, इसका कुछ कंपैरिजन कुछ देखना हो इन दोनों के साथ में, तो फिर आप लोग मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। तो फिर अब हम लोग यहाँ पे इस वाले OTG को प्रैक्टिकली यूज़ करते हैं कि ये कैसे काम करता है। सबसे पहली बात तो हम लोग यहाँ पे जो खाना है जो मतलब ऑलरेडी जो पका हुआ है उसको हम लोग यहाँ पे हीट करते हैं कि देखते हैं यहाँ पे कैसा ये खाने को गर्म करता है। तो यहाँ पे मैंने राइस और ये जो चपाती है ये मैंने यहाँ पे ले ली है। तो इस वाले टेम्परेचर पे मैं इसको सेट कर रहा हूँ और ये जो टाइमिंग है यहाँ पे मैंने ये सेट कर दिया और हाँ, ये काम करना स्टार्ट हो गया है। ओके।
तो अब हम लोग यहाँ पे इसको बाहर निकालते हैं कपड़े से, चूँकि कोई इंस्ट्रूमेंट नहीं दे रखा हुआ है लोगों ने। प्लस यहाँ पे अगर इसके राइस की बात करें और इसके चपाती की बात करें तो ये काफ़ी अच्छे से हीट कर गए हैं, तो यहाँ पे मुझे कोई भी इशू देखने को नहीं मिला। ओके, तो अब हम लोग यहाँ पे इसमें दाल और यहाँ पे कुछ अनकुक जो पनीर है इसको हम लोग यहाँ पे देखते हैं कि ये कैसा यहाँ पे काम करता है। ओके, तो यहाँ पे ये हो गया है और ये जो आ, मतलब दाल है काफ़ी अच्छे से गर्म हो गई है। ओके, तो अब यहाँ पे खाली पनीर को हम लोग खाली रोस्ट करेंगे। ओके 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 ओके, यहाँ पे ये देखिए, ये जो नीचे का जो पैन है ये पूरा काला हो गया है। इसका रीज़न देखिए ये है, मतलब आपको कभी भी OTG में कभी भी पैन ऐसे मत छोड़िए अगर वो खाली हो या तो उसमें कुछ पहले से ही, जैसे कि मैंने इसमें दाल गर्म की थी और मैंने इसके लगा के रख दिया, इसीलिए ये यहाँ पे काला हो गया। तो आपको ऐसा कभी भी नहीं करना है, वरना कुछ ऐसा हाल हो जाएगा। ओके, तो फिर अब मैं आपको बता देता हूँ कि ये वाला जो OTG है ये मुझे हज़ार रुपये का कैसे मिला। तो मैं यहाँ पे ट्रेंड्स वाले शोरूम में गया और वहाँ पे मैं कपड़े देख रहा था, तो वहाँ पे मुझे यहाँ पे ये पता चला कि अगर आप लोग आठ हज़ार रुपये के कपड़े लेते हैं तो फिर ये जो OTG है ये आपको साढ़े छः हज़ार का ना होकर के सिर्फ और सिर्फ हज़ार रुपये का देखने को मिल जाएगा। तो मैंने क्या किया कि अपने कुछ फ्रेंड्स को गैदर किया, उनको बताया कि ऐसा ऑफर चल रहा है, तो वो लोगों ने कपड़े खरीद लिए। तो हम सबने मिल के बेसिकली यहाँ पे आठ हज़ार के कपड़े खरीदे और ये जो OTG है इसके लिए मैंने यहाँ पे हज़ार रुपये एक्स्ट्रा पे किए, तो फिर ये मुझे हाँ, मतलब पूरा टोटल जो है हज़ार रुपये का देखने को मिल गया। तो आ, आप लोग भी जा करके अपने जो नियर बाय जो शोरूम्स है वहाँ पे ट्रेंड्स वाले, वहाँ पे आप लोग चाहे को आ, मतलब जाके देख सकते हैं कि ये वाला ऑफर चल रहा है कि नहीं चल रहा है। मेरे केस में तो चल रहा था तो मुझे इसका फ़ायदा मिल गया है। तो I hope कि आपको ये वाला वीडियो पसंद आएगा। तो दोस्तों आप वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए अगर आप लोग मुझे सपोर्ट करना चाहते हैं। ये वीडियो अपने दोस्तों तक शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Tata bye bye.